जात्म स्वरु परम गुरु जै प्रभु तमारो प्रश्ण देवकरंजी मारात बबच्छे पुझ्य स्री देवकरंजी पुझ्य प्रभुसी जीना पुरुवा स्रमना पडोशी मित्रा था प्रभुजी साथे तेपन संतर त्यागे तो प्रभुजी तेमने उपर चड़ुलू देवु पता भी आपे यह वी एक वात थे देवकरण जी तो आनन्द पैम्या और आपके ब्रह्मचारी एवा देवकरण जी और प्रभुजी जी बनने जान इवान ब्रहिमा घर मा कोई ने खबर न पड़े तेरी ते सगाने तेया सायला जवान उबानु बतावी त्या थे सुरत स्री अरक्चन मारज पासे आवी पहुचे और दिक्ष्यां की कार करवा बबत वात्म प्रम गुबाल्द्वे बोजिव छे के विवा वस्तानों सर्वसंग परित्या प्रम पद्ने आपे छे आगाल उपर बनने सवन्त ओगण जोने चालिश मा खंबात मुका में अरक्चन जी मारज पासे दिक्ष्या ग्रहन करी दिक्ष्या गुरू देवकरिंजी ने जे प्रभुसी जी प्रम कौल ने त्राण साष्टांग नमस्कार करी शरण अंगिकार करेव। मुनी देवकरिंजी ने लगतु के मोटा माराज बोडा चे त्या चोकराने गुरू माने चे। देवकरिंजी माराज नों क्षोपशं सारो औने वाग प्रतिभापन सारी ते वक्ता तरिखे वखने। सुरत्मा सवंत ओगन सोने ओगन पचातना रोकान दर्म्या तेमना व्यक्ष्यांती आकर्शय मुंबई ना व्यपार युए मुंबई चोमा समाटे पदारवा विननती करी। चोमा सुल मुंबई करवा नक्की करी। पुझ्य प्रभुसी जी ने पना गम्तिवातती केमके परमकुपाल्य ना दर्शन थमागमनो लाग मुंबई क्षेत्र तेमने मले। प्रभुसी जी जारे परमकुपाल्य पासे आओवा कहे तेरे देवके जिमारत कहता स्रीमत शास्त्रकात वदारे शु कहानाची ते तो उ जान उच्छु तेमने पन म में स्रीमत ने जोया न थे तो ते अत्रप पधारे तो जोग तो खरो ते केवा पुरुष्छ थे तुंदरलाल कहे जे हुँ तेमने तेडियाविश्चु तुंदरलाल परमकुपाल्देवने चिजप्रकली उपासे लाईयावे थे तेमने जोता चारे मुनियों पाट उप कुपाल्देव के तमने केम खबर के बगवान नू कहे लूचे के बिजयागोईलो देवकेजी ने थयू आतो आशात्ना करे चे लोह उबाथ हवा लागया पन प्रभुसी जे तेमनो डाबो साथ हल्दभावी बैसीरिवने इशारत करी देवकेजी बैसीरिया शुरुथ्त कई बताएगो अने समाधान केगो देवकेजी माराजे निच्चे ने बेगा थाओ सुत्रकुर्तांग ने बतावी कि जे अबुद्धा, महाभागा, वीरा, आत सम्मत दन्तिनो असुद्ध तेसिं परकत सफलम होई सववसो अने जे बुद्धा, महाभागा, वीरा, सम्मत सुद्ध तेसिं परकत अफलम होई सववसो अने सुवगडान सुत्रना विरिया ध्यन निया बाविश ने त्रेविश में गाता छे अने कई जया सफल जया अफल होई अने जया अफल होई त्या सफल तो अर्थ ठीक बेसे तो गाथाओमा लेकंदोस चे क्या बराबर छे अवार्त हेवो छे के मिध्या द्रिष्टिनी क्रिया सफल छे फड़े करीने सही चे अर्थात त्याने पुण्य पाप फड़नू बैसवापणू छे सम्मेक द्रिष्टिनी क्रिया अफल छे फड़ रही चे त्याने फड़ बैसवापणू नती अर्थात कर्मनी निजिरात मित्य देष्टिने कियान नु ंसर नु तुकस सफल पुरूस्टि अन्य गरिया नु अफ़ली अपयली और हैं तैसे एमपारमास समझ वैग्याग्या की aus supportshing the bekas a tejyopalp weightedink का रभाउस्दि के ढ़ा मिल naszym देवकराइटाए पुरुस्टि अनताना अगा on to the गणा जीवने लाब थाए औने सवने जवाब पनापे। प्रमकुपालदीव कहे ए वाद जवाद। प्रभुसीजी वारमबार ए वाद संभरता है। एडले कुपालदीवे देवके नी मारद ने साथे लावानी रजापी। प्रभुसी जी ने साथे आवा कायू, तेरे देवकेजी काया भले, उन साथे आवेश, पन नमस्कार करिष्ण नहीं, प्रभुसी जी एमनी बात कबूल रखी, एक दिवस बन्ने मुनियो कुपालते उपासे आए बया, तेरे कुपालते देवकेजी ने पुछु, व्यक्ष् परिष्दा केटली बरायाएचे, देवकेजी मारायाद बोल्या अजारेक मानतोनी परिष्दा बरायाएचे, व्यक्यान उम अपुछु, कुपालते देवकेजी ने परिष्दा जोई विकार थाएचे, देवकेजी मारायाद कहेए, काया थी ततो नती मन थी थाएचे, पर कुपाल्देव एक खुलासो केरो मुनी आमे तो कालकोट विष्ट देख्ये चिये तमनेम ठाय चे आ तामली देवकरणजी तज्जड थे गया परमकुपाल्देव बुचे चे तमें कौन छो देवकरणजी काया चे जेटलो वकत वृत्ति स्थीर रहे तेटलो वकत साधू च कुपाल्देव कहे तेवी रिते तो संचरिन पन साधू केवाई खराग नहीं स्रावाक अनुवरत आधी अन्त सप्तम गुण साना देवकेंजी माराज मौन रया परमकुपाल्देव बुल्या हे मुनी नारियोल नो गोडो जे मंतर जुदो रहे चे तेमामे रहे चिये वि सम्यक संप्रदाइक बुद्धिती काहे चे तेने तम्हे सम्यक जाना चो देवकेंजी माराज के ना ते सम्यक ना केवाई परमकुपाल्देव कहे संकेतनों स्वरुप कोई विजू हो जुई ए विशे तम्हे विचार जो एक दिवस प्रफुसी जी एकला गया तेरे एक ज सत्पुरुष्णी निंदामा पड़ी गांडों थे तंगाडों चोड़ी जेतरयों तो देवकेंजी ने जहें शास्त्र नो अबिनिवेश तो प्रफुसी ने वारमवार कैता के त्ष्रिमाद सूत्र थी बार्तय शू के वाना ची अनु अनु बदेवाई जानु जानु अ आ शास्त्री बिनिवेश मंद करावा कुपाल दुवेतर ने योग वासिष्टा थी वेदान्तना शास्त्रों वाच्वाया प्याता कि फुरत में वेदान्तना जानकार गणा पायो था त्यमना समागम मा आवाती अनु वेदान्तना विशेष वांचन्ती देवकरिंजी पोता ने अनु परमात्मा मनवाला गया प्रभुदीजी पत्र मां परमकुगोद्वे ने आ वाद निवेदन करी। एकांत वादमा नातनाये जवा मांटे देवकरिंजीने उत्रयदेनादी जैन्सुत्रो नुँ पुनर अवलोकन करवा सुच्यू। एक पत्र वतिनमुद 580 प्रभधिर जुपल लखी, देवकरिंजी ने उपदेश रूपे आपयो, कि गिनानी पुरुष्ट ना समागमनी उपासना विना, जीव स्वच्छन्दे निष्चे करे ते छूटवाना मारग्रुथी, सर्व जीवनु परबात्न पनुछे, पन जया स्वरुप यथा ते प्रक्ते ने, त्या सुझी ममुक्ष जिगनासु रहू ते वधायरे सारू छे, जी मारग्रुथी ने प्रबर्त्वा थी, ते पदनु पान पन्ठतु ना थी, तथा स्री जीन वित्राक स्रवग्न पुरुष्णी आशार्त्न करवारू प्रवति त्यासंगों माते गुरु होय, तो गुरु कुलकास जीवगची शके, नहीं तो पोता ने दोष देख देखाता नथी, तो दोष रहेचे जाते। प्रभुशी जी साथे देवगंजी ध्यान करें, माला फेरिवेने वैक्ष्यान करें सुरोता ओ प्रभुशी जी पासे आवी, देवगंजी मुनीनी प्रशंसा करें कि माराजे आजे तो बहुत सारू वैक्ष्यान है प्लो परन्तु जारे देवगंजी व्यक्ष्यान करी निचे आवे तेरे प्रदुसी जी कहे आजे वीशेश अभिमान करिव ध्यान करी रिया पजी कहे तमें तरंग करो जो देवगंजी काई उत्तर आपता नहीं पर परमकुपाल्देव सुरत पधारवानाता ते वक्ते आ अंगे पूछवानों तेमने मनोमन नक्की करी राखियोट। एक दिवसे प्रमकुपावदे सुरत पधार्या, तेरे मुनियो पासे आएवा, ते वक्ते देवगेंजिया प्रश्न पुछो, सुरी ललुजी माराज, मने व्यक्ष्यान आपिन आओ, तेरे काये चे अभिमान केल, त्यान करुचु तेरे काये चे तरंग रुप, तोशों व लद्गुरुने आगिनाथी जेगें करवामा आवे छे, ते कल्यान करी धर्मरुप साथ साधन छे, सवन्तोगनेसोने एकावनमा प्रमकुपावदेव कठोर पधेर्या, अने उपास्रहीमा बेडा उपर जुईत्रया, तेथी उपर जयता पहला, प्रभुदीजी देवग आत्मक्दान प्राप्त करवाने इच्छा होई, तो विनाई नमस्काराधी करवा पड़े, देगवें जिये कईू, आपने बे मुनियों जैये, तो नमस्काराधी करेश, विया मुनियों ने साथे लेवाने, तेथी चतुलाल जी मुनियने निचे राकी, प्रभुदीजी आपने देवकेंजी अब्या मुनियों उपर गया, आपने विनाई नमस्काराधी करेश, निचे बेठा, प्रमकुपल्देव उत्तम बोधरुपी प्रसाधिती तुरुपत करेश, चतुलाल जी माराध दाध्रे अरुधू चड़ी ने जोहिली दू, आपने नमस्कार शर्माया, आने तेवने पान प्रमकुपल्देव उपरत्ते पाहु जयाग्यों, सवन्तोगने सोने बावनमा वडवा समागम थेओ, त्यारे प्रतम दिल से, जारे कुझ्य प्रभूसी जे मुपति फेकी, त्यारे कुपल्देव मुनि देवकरिंजी ने काहल, क्या मोटा म मुपति पाची आपो, आ प्रसंग बात मुनि देवकरिंजी मौनलाल जी माराद ने सम्झावे छिए, कि जेने दोड मास नो दिक्रोप, औने ब्याशी वर्चने डोसी एटले माने छोडी साधूपनु अंगिकार केरी होई, ते जे पुरूष नो आश्रो करे, ते अम्था करता आशे, एमनु थायते मारू थाजो, एम आत्ती गणिले, आने तेमा तरू कल्यान छे मानिले, सबसंग ना बिजादिल से, खमबात पाचा वलता देवकरिंजी बोले, आश, आवे तो गणो बार ओचो थे गयो, आने अलका फुल जेवा करी ने क्याची, सवन्तो गणि खेडा मुका में त्रेविश दिवस नो समागाम, मुनि देवकरिंजी ने थे, तनो गृत्तान प्रभुसीजी ने जणावता लखे छे, असद्गुरुनी ब्रांती गई, सद्गुरुनी परिपूर्ण प्रतिदी थाई, आगनाव शुरुत्ती थाई, पचिपोते कुरप पौँदेवने हिकरा रुपए लखे लखे लेशने साधुपने मुमानी बेटो हतो, लिखी तन मा लखे लिंगदारी देवकिरा, देवकिरा, देवकिन्जी मुनी प्रमकुपोलेनो पत्रे वाटे समागम करवा ला गया, और पोताना जुना गाट करमुनी करोड़ कपाव मारा करमन दोश चे, प्रभु स्वामी सत्थन नी घणे जरू चे, पण हशे, तमो व्यापार व्यावार करो, दुकाने ब्यसो, लोको तमने मले, तेरे प्रतिबन नहीं थतो है, और अमें सत्थन मागे तेरे प्रतिबन, अमारी पर दया लाओ, जणी ने जाड़ामा करता, अवे अमारे तमारो एक आतार छे, अवे अमों क्या जे, अमों एक संप्रदाय पड़तो मुक्यो, आपनी आगिने जिवू छे, व्रुत्ती खलबले छे, कि तमारू समरान करू छू, अने व्रुत्ती नासी जाए छे, लक्ष्मान रेखा ओड़नती न थे, खेड़ा सत्गुरुनी परिपून प्रतिती थाई, अत्यत निष्चे थेयो, रोमान चुलस्या, सत्कुरुष्नी प्रतिती नो द्रड़ निष्चे, रोम रोम उत्री गयो छे, आगिनावश व्रुत्ती थाई छे, रसास्वाद वगेरे विशे आसक्तिना निकंदन थवा विशे, अद्भुत् अष्चेर कारे उपदेश थेयो छे, कि निंद्रादी गुरोधादी प्रकुरुदियो प्रत्य शत्त्रु भावेवर्तु, तैने अपमान देव, तेम चेता नामाने तो कुरूर थाई, ते उप्षमाववा गाली देवी, तेम चेता नामाने तो ख्याल मा र गिन्यान नी जे तेव जोमय अवस्ता, ते कुपाल देव पामेला, तेनी अत्मग्रानी बाद संबले, उन्तो दिगमुड थेगियो, तेम देवकेनी माराद लखे छे, पत्रमा लख्यू, एक दिवसे आहर करिनेव कुरुपाना थे तेले स्रीमाद उत्रेला ते मुका में ते बंगलाने चार मालाता, तेना त्रिया माले प्रमकुपाल देव बिर्याजाता, ते वक्ते तमनी अद्बुद्ध शामारा जोमय अवस्ता, ते में जायनूं, कि आ अउसरे उन छतो थे, तो ते वो ना अनन्द मा फेरफार थे, एम वीचारी, उन एक बीदना पड़ द अध्बुद् योगिंद्र परम सम्दी मा रहता हता, या वनुक्षेत्रे उत्टर संडे वर्ता परमात्मा परम अध्बुद्योगिंद्र परम शान बिर्याजे छे, यू पोताने नग्नभवी अलिंगी निसन धशा वनवता हता, आपे कयू, या प्रमुजी है कयू, ते म मोख्ष प्रत्यक्ष नजरे आवे चे, प्रमकुपवद्वे पूर्ण कुरुपा करी चे, लके चे आमें एक आहरन वखत एले गुमावी चे, बागे तो सद्गुर्णी सिवामा काल व्यतित थाई चे, एटलू बस चे, तेनू तेज वाक्या तेज मोख माती जारे स्रवान क करिये चे, सर्वापरी उब्देश में एमा जायवा करे चे, कि शरीर कुरुष करी, माहेनु तत्व श्योधी, कलेवर ने फ्यकी चैला जाओ, विशेरूप चोर ने अंदर ती बार काडी, बाली चाली, फूंकी मुकी, तेनुष्णांत तक करी, दाडो पवाडो करी, शान जानती, शानती, शानती थाओ, वेला-वेला ताकित करो, गिञानी सद्गुरुना उब्देशला वचनों सांबली ने, एक वचन पान पोन प्रेम्ती ग्रहन करे, एक पान सद्गुरु नों प्रेमती आरादे, ये ज मोक्ष चे, ये मोक्ष बतावे चे, पचितो आसर्यने शरन ना बढ़े मुनी देवकरिंजी नी देशा पन बहु वदी परमकुपाल देवकरिंजी नी वक्ति देशा दी संतुष्ट थेया औने वचनामुत 870 मा लखे चे ए आर्य ए मुझब संभुधन करी अशिर्वचन लखे चे कि जें दांगजरा तरफ विहार कलता राण उत् संप्राप्त थेया तेम भाव सेम बुरुमन तरीने पारने संप्राप्त थाओ परमपुरिष्णी कृपादरिष्टी एच सम्यक दर्श्चा चे परमपुपाल देव पत्रना संभोधन मा कृपालु मुनी वर्ष्च अब्दपन वापतता अने शाक्त्रे ब्याद गणो उ पाटो वैग्यों पर पाक्यों और सडो वत्ता वत्ता हड का दुझीपाच्यों सडो समयक देवाती काबुमावैम नो तो चे स्रावको डोली मा ब्यासडी अम्दवाद इलाज माटे लाईयाएगयो पो ताने दे छोडवानौच्छ ए तो जन नक्की परन मुर्चा अवस् येवा बाशान बहु किर्या चे तो जोवतो खरेल आ लाकडू पगुनू केम कपाई चे अने क्लोरोहम लिदा वगार सात्सात वखत पक कपेल वेद दिनों पड़कार जिलीलाई प्रभुषिजिना शब्दों मां सें सम कर्मसामे शुर्वीर थे परमकवादेवनी स्रद्ध अत्मपरेनामी थाई देहित्याग्यों इत्यासने पाने चड़ेल शास्त्रुक्त वातोतो छे तू कोशल मुनी नी चेलाती पुत्र नी कंदक मुनी और गत्तुकुमार नी पड़ातो तारीक वार समय अने स्थाळ साथे अमनाज बनेली गटना अने आ प्रसंगोती पुझ पुझ जात्मठ्व परमगुरू पुझ देवकरिंजी नी अध्यत्मद शाक कई अशे त्यानों एसास थायम चे पुझ भड़ेव अगखान ने बंगले अमदावत्मा काया चेला अ बनने मुनी अचला पुझ्य प्रभुति जी अने पुझ्य देवकरिंजी मुनी ए प्रथाकालनमुनि समित मुक्तिगामी सहजात्मपरुपरंगुरू